हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, मैं Sadhana Pandey Marg darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, बहुत ज़्यादा प्रश्न आपका आ रहा था कि हमको बेलपत्र चढ़ाने का सही तरीका क्या होना चाहिए और किस तरह से राम नाम लिखा हुआ बेलपत्र आप चढ़ा सकते हैं। तो इस वीडियो में आप यही जो आपकी दुविधा थी वो दूर होगी और दूसरी चीज़ आप जानेंगे कि किस प्रकार बेलपत्र आप चढ़ा करके और अपनी मनोकामना को पूर्ण करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले राम नाम लिखने के लिए बेलपत्र को आप साफ कर लीजिए। साफ करने के बाद चंदन या अष्टगंध देखिए जैसा कि मैंने घोल लिया है, आप भी घोल लीजिए। घोलने के बाद राम नाम लिख दीजिए। देखिए, आप लिखने को ओम नमः शिवाय भी लिख सकते हैं, सिर्फ ओम लिख करके भी बेलपत्र चढ़ा सकते हैं। लेकिन होता यह है कि श्री राम जी का नाम बहुत ज़्यादा पसंद है महादेव को, यानी कि उस उनके आराध्य हैं, उनके इष्ट देव हैं। इसलिए ये बात होती है कि जब आप किसी के इष्ट देव यानी कि जो उनके आराध्य हैं उनका नाम जब लिख करके आप बेलपत्र पर समर्पित करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी कामनाएं पूर्ण होती हैं। तो बस ये जो तरीका है आप देख लीजिए, इसी विधि से आपको बेलपत्र पे श्री राम सॉरी राम लिखना है, क्योंकि राम लिखा हुआ बेलपत्र जो है वह कामनाओं की पूर्ति कराता है। एक नहीं, कई जगहों पे मैंने पढ़ा है कि राम नाम लिख करके बेलपत्र समर्पित करने मात्र से असंभव से असंभव कामनाओं की पूर्ति होती है। देखिए, ये मैंने बेल का जो यहाँ से टूटा हुआ होता है वो मैंने ले लिया है और ये अष्टगंध था उसको मैंने घोल लिया है। अब बताती हूँ आपको चढ़ाने की विधि क्या है, सही विधि। देखिए, अभी तो ये सूखा नहीं है, जब सूख जाएगा तो आपको क्या करना है कि देखिए सबसे पहले तो यहाँ से तोड़ लीजिए आप, ये जो लगा हुआ होता है तो यहाँ से निकाल लीजिए, तोड़ लीजिए आप, क्योंकि ये ऐसे लगा हुआ, ये गांठ जो बोली जाती है उसको लगा हुआ शिवलिंग पे समर्पित नहीं किया जाता है। तो इसकी गांठें अलग कर लीजिए और जब भी आप शिवलिंग पे समर्पित करें तो माने कि ये शिवलिंग की जलाधारी है और ये शिवलिंग है, तो हमेशा ये जो भाग होता है ये हिस्सा आपका जलाधारी की तरफ होना चाहिए और इस तरह से करके और आपको शिवलिंग पे ये बेलपत्र समर्पित करना है। तो ये बहुत छोटी सी जानकारी थी दोस्तों, लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रश्न आ रहा था, आप लोगों को ये जानना था कि किस प्रकार राम नाम लिखें, किस प्रकार समर्पित करें। और रही बात लिखने की, तो ये बहुत कम समय में ही बहुत अच्छी तरह से लिख लिया जाता है राम नाम। और बस आपका बेलपत्र साफ और सूखा हुआ होना चाहिए, क्योंकि जब आप गीले बेलपत्र पर राम नाम लिखना प्रारंभ करेंगे तो वो फैलने लगता है, बहुत ज़्यादा समस्या होती है। तो इस विधि से लिख करके और आप बेलपत्र इस तरह से समर्पित करें। ध्यान दें, ये जलाधारी है, मान लीजिए ये शिवलिंग है, ये जलाधारी है, तो बस इस तरह से आपको समर्पित करके और महादेव का पैर छू लेना है। तो बस यही है सही तरीके से बेलपत्र चढ़ाने की विधि। और इसी विधि से तो जो दो चीज़ें मैंने बताई उसको ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे गांठें ना रहें बेलपत्र में, और समर्पित करने का सही तरीका यही है कि आप इस विधि से ही, यानी कि जलाधारी की तरफ ही ये आपकी जो हिस्सा होता है आगे का वो जलाधारी की तरफ हो। तो बस यही छोटी सी जानकारी थी, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आएगी। धन्यवाद।